Hello everyone, Jharkhand current affairs के आज के सेशन में डिस्कस करेंगे झारखंड के सभी करंट अफेयर्स और इसके साथ ही साथ डिस्कस करेंगे national level के उस करंट अफेयर्स को जो आपके JPSC और JSSC के एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आज है पाँच सितंबर, देखते हैं पाँच सितंबर के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। इससे पहले आप सभी को बता दें, आज हम लोगों ने ट्विटर कैंपेन स्टार्ट करने का फैसला लिया है, तो आप लोग ग्यारह बजे से ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में ट्वीट करें। साथ ही आपको ट्वीट करने के लिए इन दो हैशटैग का प्रयोग करना है। साथ ही हमारे जो मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन जी, उनको भी टैग करना है। आप मुझे भी टैग कर सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में इस वीडियो को शेयर करें और विशेष तौर पर जो कैंपेन है उसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें ताकि हमारी जो बात है वो झारखंड सरकार तक पहुँच सके। चलिए बात करते हैं आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स की। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इसके साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर ले, जहां पर से आप हर दिन करंट अफेयर्स के पीडीएफ और इसके साथ ही साथ महत्वपूर्ण वीडियो लिंक भी प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही आप मुझसे फेसबुक और इंस्टाग्राम के द्वारा भी जोड़ सकते हैं। चलिए बात करते हैं आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स की। आज का पहला क्वेश्चन है, झारखंड के सभी जिलों में कितने वर्ष से अधिक उम्र वाले व्यक्तियों की विभिन्न बीमारियों से संबंधित जांच की जाएगी? ऑप्शन है चालीस, साठ, पचपन या फिर बासठ। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चालीस वर्ष से अधिक जितने भी लोग होंगे उन सभी की जांच झारखंड के सभी जिलों में की जाएगी। थोड़ी सी इसके बारे में डिटेल में अगर हम लोग बात करें तो झारखंड सरकार ने कोविड नाइन्टीन के मद्देनज़र चौदह सितंबर तक राज्य के सभी जिलों के चालीस वर्ष से अधिक उम्र वाले सभी व्यक्तियों की विभिन्न बीमारियों से संबंधित जांच की जाएगी। कौन कौन सी बीमारी? लीवर, कैंसर, डायबिटीज, बीपी, स्वास्थ्य संबंधी जितने भी रोग हैं उन सभी की जांच की जाएगी। ऐसा इसलिए किया जा रहा है ताकि कोविड नाइन्टीन का जो असर होता है वो पहले से बीमार व्यक्तियों में ज़्यादा होता है, तो इसके लिए मॉनिटरिंग की जा सके, इसके लिए ये जांच की जा रही है। साथ ही आपको बता दें, झारखंड के जो स्वास्थ्य मंत्री हैं वो हैं बन्ना गुप्ता, जो जमशेदपुर पश्चिमी से चुनाव जीतकर आए हैं। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। राज्य के किस विश्वविद्यालय में जापानी भाषा की पढ़ाई होगी? ऑप्शन है रांची विश्वविद्यालय, कोल्हान विश्वविद्यालय, सिद्धू कान्हू विश्वविद्यालय या फिर विनोबा भावे विश्वविद्यालय। इसका राइट आंसर हो जाएगा रांची विश्वविद्यालय में इसी सत्र से जापानी भाषा की भी पढ़ाई होगी। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट, झारखंड के कितने शहरों में नगर वन स्थापित किए जाएंगे? नगर वन क्या होता है? तो शहरों में एक ऐसा स्थान चुना जाएगा जहां पे ज़्यादा मात्रा में वन लगाए जाएंगे ताकि शहर की हरियाली को बढ़ाया जा सके। ऑप्शन है पाँच, सात, आठ या फिर छः। इसका राइट आंसर हो जाएगा टोटल छः ऐसे शहर हैं जहां नगर वन स्थापित किए जाएंगे।
थोड़ी सी डिटेल में देखें तो झारखंड के छह शहरों, कौन कौन से शहर होंगे? बोकारो, गिरिडीह, हजारीबाग, रांची, धनबाद और जमशेदपुर में वन जो स्थापित किए जाएंगे वो शहरों में स्थापित किए जाएंगे। क्यों स्थापित किए जाएंगे? ताकि शहरों में हरियाली को बढ़ाया जा सके। आपको बता दें झारखंड सरकार के राज्य वन एवं पर्यावरण विभाग इसके लिए स्थानों का चयन करेगा और 160 हेक्टेयर क्षेत्र में ये जो वन है ये लगाए जाएंगे। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। उससे पहले बता दें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अगर आप डेली करंट अफेयर्स देख रहे होंगे तो इस जो इन्फॉर्मेशन है उससे काफ़ी ज़्यादा अवेयर होंगे। राज्य के तीन शिक्षकों को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा, जिसमें कौन-कौन होंगे? निरुपमा कुमारी जो Rudra plus two high school Chas Bokaro से हैं, स्मित कुमार सोनी जो सरकारी मिडिल स्कूल बानो सिमडेगा से हैं और इशिता डे जो तारापुर स्कूल जमशेदपुर से हैं। इनको आज जो शिक्षक दिवस है, राष्ट्रीय शिक्षक दिवस, उसके तहत सम्मानित किया जाएगा। कौन सम्मानित करेगा ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। जो राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार है वो कौन देता है ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। झारखंड के किस जैविक उद्यान के द्वारा अपना पोर्टल और वेबसाइट लॉन्च किया जाएगा? ऑप्शन से बिरसा मुंडा जैविक उद्यान, Nehru park Bokaro, Jubilee park Jamshedpur या फिर बेतला नेशनल पार्क। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बिरसा मुंडा जैविक उद्यान जो ओरमांझी में जो स्थित है। और मांझी कहाँ स्थित है? तो रांची झारखंड में स्थित है। आपको बता दें ओरमांझी स्थित भगवान बिरसा जैविक उद्यान जल्द ही अपने पोर्टल और वेबसाइट लॉन्च करेगा, जिसके द्वारा टिकट तथा अन्य जो जानकारियां होती है वो कहीं से आप ले सकते हैं। आपको बता दें ऐसा सुविधा देने वाला देश का चौथा चिड़ियाघर बन जाएगा और मांझी, तो ये झारखंड के लिए थोड़ी सी गर्व की बात है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। ब्रिक्स के देशों की कल्चरल मिनिस्टर की बैठक में भारत की ओर से किसने नेतृत्व किया? ऑप्शन से राजनाथ सिंह, प्रहलाद सिंह पटेल, प्रकाश जावड़ेकर या फिर पीयूष गोयल। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका प्रहलाद सिंह पटेल ने ब्रिक्स देशों की कल्चर मिनिस्टर की जो बैठक थी उसमें भारत का नेतृत्व किया है। थोड़ा सा डिटेल में बात करें तो ब्रिक्स के देशों के कल्चरल मिनिस्टर की बैठक वर्चुअली आयोजित की गई। वर्चुअली मतलब ऑनलाइन आयोजित की गई, जिसमें भारत की ओर से भारत के जो केंद्रीय राज्य मंत्री हैं कला एवं पर्यटन विभाग प्रहलाद सिंह पटेल ने भाग लिया था। आपको बता दें इस प्रकार की यह पांचवी बैठक है जो आयोजित की गई है। ब्रिक्स देशों के बीच कला एवं सहयोग के भावना को बढ़ाने के लिए ये जो बैठक है ये आयोजित की गई है। बात करते हैं थोड़ी सी ब्रिक्स के बारे में, तो ब्रिक्स जो है मुख्यतः पांच देशों का एक समूह है। इसमें ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका शामिल है। आपको बता दें इसकी जो स्थापना हुई थी वो 2006 में हुई थी और उसी समय जो चार देश थे कौन-कौन, ब्राजील, रूस, भारत और चीन शामिल हो गए थे। आपको बता दें 2010 में दक्षिण अफ्रीका को शामिल किया गया था। थोड़ी सी मैप में देख लेते हैं ताकि थोड़ी सी और क्लियर हो जाए। तो इसमें देख लीजिए कोई कौन-कौन से देश हैं, यहाँ पे ब्राज़ील है, साथ ही साथ रसिया और चाइना, इंडिया और यहाँ पे है आपका दक्षिण अफ्रीका। तो ये जो पांच देश है ये मुख्य रूप से ये जो आपका संयुक्त रूप से काम करने वाला संगठन है उसके हिस्सा में आते हैं। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रोएशिया के नए राजदूत कौन नियुक्त किए गए हैं? ऑप्शन है राज श्रीवास्तव, तरनजीत सिंह संधू, वेंकटेश वर्मा, विक्रम मिस्री। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा राज श्रीवास्तव। डिटेल में बात करें तो क्रोएशिया के नए राजदूत जो है राज श्रीवास्तव को बनाया गया है। साथ ही इससे पहले वे टोक्यो में डिप्टी चीफ ऑफ मिशन नियुक्त किए गए थे। कहाँ? टोक्यो, जो जापान की राजधानी है। आपको बता दें जो तरनजीत सिंह संधू हैं वो अमेरिका के राजदूत हैं। विक्रम मिस्री जो हैं चीन के राजदूत हैं। और आपको बता दें रूस में भारत के जो राजदूत हैं वो हैं वेंकटेश वर्मा। क्रोएशिया की जो राजधानी है वो है जाग्रेब तथा इसका जो मुद्रा है वो है कुना। तो ये जो चीज़ है JSSC के लिए इंपॉर्टेंट है, राजधानी और मुद्रा कई बार पूछे जाते हैं। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। जी ट्वेंटी देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक किस देश द्वारा आयोजित की गई है? ऑप्शन है भारत, दक्षिण अफ्रीका, अमेरिका या फिर सऊदी अरब। इसका राइट आंसर हो जाएगा सऊदी अरब के द्वारा जी ट्वेंटी देशों के जो विदेश मंत्रियों की बैठक है वो आयोजित की गई। थोड़ी सी डिटेल में इसके बारे में बात करें तो, तो जो डी जी ट्वेंटी देश है, जो जी ट्वेंटी देश है उसके जो विदेश मंत्रियों की बैठक है वो सऊदी अरब में आयोजित की गई है, जिसमें भारत की ओर से भारत के जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, उन्होंने भाग लिया। आपको बता दें भारत ने जी ट्वेंटी के ऊपर एक जो प्रमुख मुद्दा है, कौन सी मुद्दा? Principles on coordinated cross border movement of people को बहुत ही अच्छे तरीके से बनाने का प्रपोजल रखा है। ये प्रपोजल क्या है, थोड़ी सी इसके बारे में बात करते हैं। देखिए जितने भी देशों के बॉर्डर हैं वो जो क्रॉस बॉर्डर करते हैं जो लोग, उनकी पहचान सुनिश्चित करने के लिए, ताकि कई बार जो होता है लोग जो बॉर्डर क्रॉस करते हैं उन्हें गोली मार दी जाती है वहाँ के आर्मी के द्वारा, तो उनकी पहचान को बहुत ही अच्छे तरीके से रखने तथा जो जान की क्षति होती है उसे रोकने के लिए ये जो मूवमेंट है ये भारत द्वारा शुरू किया गया है। आपको बता दें जी ट्वेंटी जो है वो उन्नीस देश और साथ ही साथ एक यूरोपियन यूनियन का एक समूह है, जिसमें विकसित देश के साथ साथ विकासशील देश भी संयुक्त रूप से कार्य करते हैं। इसकी स्थापना जो है छब्बीस सितंबर उन्नीस सौ निन्यानवे को हुई थी। और आपको बता दें इसका जो वर्तमान अध्यक्ष है वो है सऊदी अरब, और इसीलिए जो सऊदी अरब के अभी किंग है, कौन है किंग? सलमान बिन अब्दुल अजीज अल सऊद, ये जो है यहाँ के किंग है, इसलिए इनको जो है यहाँ का चेयरमैन बनाया गया है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। इससे पहले देख लेते हैं थोड़ी सी कौन कौन से ऐसे देश हैं जो जी ट्वेंटी के सदस्य हैं। तो Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, और France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, Republic of Korea, Republic of South Africa, Russia, Saudi Arabia, तुर्की और साथ ही साथ यूनाइटेड किंगडम, यूएसए और यूरोपियन यूनियन। जो यूरोपियन यूनियन है ये विभिन्न देशों का एक समूह है जो यूरोपीय देश हैं। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, ऑल इंडिया मैनेजमेंट एसोसिएशन द्वारा आयोजित चाणक्य नेशनल मैनेजमेंट गेम्स किस सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी ने जीता? ऑप्शन है NTPC limited, भेल लिमिटेड, सेल लिमिटेड या फिर एनएचपीसी लिमिटेड। इसका राइट आंसर हो जाएगा एनटीपीसी लिमिटेड ने, जो ऑल इंडिया मैनेजमेंट एसोसिएशन है उसके द्वारा जो आयोजित किया गया था चाणक्य नेशनल मैनेजमेंट गेम्स, उसको जीता है। थोड़ी सी इसके बारे में डिटेल में बात कर लेते हैं। तो एनटीपीसी लिमिटेड जो है उसने ऑल इंडिया मैनेजमेंट एसोसिएशन द्वारा आयोजित नेशनल मैनेजमेंट गेम्स, जो एक प्रकार का बिजनेस सिमुलेशन गेम है। बिजनेस सिमुलेशन गेम क्या होता है? तो ये एक ऐसा गेम है जिसमें भविष्य में जैसा बिजनेस किया जाना है ठीक उसी प्रकार का एक वर्तमान रूप में उसको अपनाने की प्रक्रिया का जो गेम होता है वो होता है। मतलब इसमें ये देखा जाता है कि कौन सा हम लोग अप्रोच अपनाएं, कौन सा ऐसा तरीका अपनाएं जो भविष्य में हमारे बिजनेस को बढ़ा सकता है। इसी के ऊपर ये जो चैंपियनशिप है वो आयोजित हर साल की जाती है और ये जो चैंपियनशिप है इसमें 112 कंपनियों ने हिस्सा लिया था और तब जाके एनटीपीसी ने जीत हासिल की है। आपको बता दें एनटीपीसी के जो अभी वर्तमान चेयरमैन है वो है गुरदीप सिंह। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। मुरली रामकृष्णा किस बैंक के नए सीएमडी और सीईओ बनाए गए हैं? ऑप्शन है Punjab National Bank, Bank of Maharashtra, South Indian Bank या फिर कोटक महिंद्रा बैंक। इसका जो राइट आंसर है वो है साउथ इंडियन बैंक के जो एमडी और सीईओ बनाए गए हैं वो है मुरली रामकृष्णा। थोड़ी सी इसके बारे में डिटेल में बात कर लेते हैं। साउथ इंडियन बैंक के नए सीएमडी और सीईओ मुरली रामकृष्णा को बनाया गया है। मुरली रामकृष्णा को बनाया गया है। इससे पहले जो मुरली रामकृष्णा थे वो आईसीआईसीआई बैंक के जनरल मैनेजर के पद से रिटायर हुए थे और जुलाई 2020 में साउथ इंडियन बैंक से जुड़े थे। आपको बता दें साउथ इंडियन बैंक का जो हेडक्वार्टर है वो त्रिशूर केरल में है, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है let us dream, let us dream नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? ऑप्शन से Pope John Paul, Pope Francis, Shri Shri Ravishankar या फिर ऑस्टिन एवरेग। तो इसका जो राइट आंसर है वो है पोप फ्रांसिस के द्वारा लेटेस्ट ड्रीम नामक पुस्तक लिखा गया है। थोड़ी सी इसके बारे में डिटेल में बात कर लेते हैं। तो लेटेस्ट ड्रीम जो है वो पुस्तक लिखा है पोप फ्रांसिस के द्वारा। पोप फ्रांसिस कौन है? तो पोप फ्रांसिस है वेटिकन सिटी में स्थित जो कैथोलिक चर्च है उसके पोप है, मतलब उसके हेड हैं। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के अंग्रेजी को सरकारी स्कूल में शिक्षा का माध्यम बनाने के फैसले को लागू करने से इनकार कर दिया है? कौन इनकार कर दिया है? तो सुप्रीम कोर्ट ने इनकार कर दिया है। ऑप्शन है आपके तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, केरल या फिर नागालैंड। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश ने हाल ही में यह फैसला लिया था कि जो सरकारी स्कूल होते हैं वहाँ पे जो शिक्षा का माध्यम है वो अंग्रेजी कर दिया जाएगा। हाल ही में आंध्र प्रदेश में अंग्रेजी को सरकारी स्कूलों में शिक्षा का माध्यम बनाने के लिए फैसला लिया गया था, जिसके फैसले को सुप्रीम कोर्ट ने लागू करने से इनकार कर दिया है। हाई कोर्ट ने पहले ही इनकार कर चुके थे, लेकिन बाद में सरकार द्वारा सुप्रीम कोर्ट गया और बाद में सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले को कैंसिल कर दिया। आपको बता दें, सुप्रीम कोर्ट ने राइट टू Education एक्ट 2009 का हवाला देकर यह कहा है कि शिक्षा में मातृभाषा का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है और उसे नकारा नहीं जा सकता और इस तरह से अंग्रेजी को आप कंपलसरी माध्यम नहीं बना सकते। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नई सूचना तकनीक नियमावली किस राज्य सरकार द्वारा बनाई गई है? ऑप्शन है कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, तेलंगाना और केरल। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कर्नाटक द्वारा नई जो सूचना तकनीक नियमावली है वो बनाई गई है। थोड़ी सी इसके बारे में डिटेल में बात कर लेते हैं। तो नई सूचना तकनीक नियमावली जो है वो कर्नाटक के द्वारा बनाई गई है, जिससे न्यू इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पॉलिसी का नाम दिया गया है। आपको बता दें, ये जो पॉलिसी है 2020 से 2025 के बीच कर्नाटक राज्य में कार्य करेगा। आपको बता दें, कर्नाटक का जो बेंगलुरु शहर है उसे IT hub भी कहा जाता है देश का, और साथ ही साथ इस जो शहर है इसमें कई सारे बड़े-बड़े कंपनियों की रिसर्च सेंटर और साथ ही साथ हेडक्वार्टर भी बने हुए हैं। तो ये था आज का इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। एक और क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। भारत रूस के साथ मिलकर कौन सा राइफल बनाएगा? भारत रूस के साथ मिलकर कौन सा राइफल बनाएगा? ऑप्शन है A K forty seven, A K fifty six, A K two zero three या फिर ए के स्नाइपर राइफल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए के टू जीरो थ्री जो राइफल है वो भारत रूस के सहयोग से बनाएगा और इसका जो निर्माण है वो भारत में ही होगा। थोड़ी सी इसके बारे में डिटेल में बात कर ले। भारत रूस के साथ A K two zero three rifle बनाएगा और यह जो फैसला है रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के रूस दौरे पर लिया गया है। आपको बता दें, रूस इस वर्ष का जो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के जो रक्षा मंत्रियों की जो समिट चल रही है उसका प्रतिनिधित्व किया था। और आपको बता दें, इसमें भाग लेने के लिए भारत के जो रक्षा मंत्री हैं, कौन है रक्षा मंत्री? राजनाथ सिंह है, वो गए थे। आपको बता दें, इसका निर्माण जो है वो कोरवा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री, कहाँ? कोरवा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री जो कहाँ है? उत्तर प्रदेश में है, वहाँ पे निर्माण किया जाएगा और इसीलिए इसे मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के तहत निर्माण किया जाएगा। तो ये थे आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। कैसे लगे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही मेरे द्वारा जो बीच में क्वेश्चन पूछा जाता है उसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर करें। आपको बता दें, झारखंड की जो भी डिमांड है स्टूडेंट्स की, उसके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाया गया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, उस वीडियो को देखें और ट्वीट करना ना भूलें। आज ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ट्वीट करने के लिए अपनी बात को रखें। मिलते हैं कल के करंट अफेयर्स में, तब तक आप सभी का धन्यवाद।